नमू अरहन्ताणम नमू सिधाणम नमू आयरियाणम नमू अज्जायाणम नमू लोए सबसावूनम तत्वग्यान विहीनानाम दुख में वही शाश्वतम तत्वग्यान से जो जीव विमुक है उनको उनका दुखी होना अवश्चम भावी है इसलिए जैन दर्शन में सुक्य होने के उपाए में सबसे पहले ग्यान करना चाहिए शास्त्रिय भाशा में उसे भेद विग्यान कहते है किसका ग्यान करना वस्तू का ग्यान करना जैसे द्रब्य और तत्व की चर्चा सरवग्य परमात्माने की है ऐसी द्रब्य और वस्तू यवस्ता का ग्यान करना कैसे करना तातई जिनवर कति तत्वा भ्यास करिजे संशे विब्रम मोह त्याग आपो लखी लेजे वस्तू को जानना ये उपाय है सुक्य होने का किस रूप जानना वस्तू को तो वस्तू जैसी है वैसा जानना जैसी है वैसे जानना मतलब थोड़े में मैं कहू जैसे लोग का उधरन लेते हैं हमने गेहु घर पर लेके आये तो गेहु के नाम पर बहुत घास फुस भी उसमें आ गई है कंकड़ भी आ गई है और कुछ तिरूले भी आ गई तो ग्यान करे मतलब क्या ग्यान करे ये गेहु के साथ ये unwanted चीजे भी है आईसा ग्यान करे तथा ये भी ग्यान करे ये ग्रहन करने योग्य नहीं है और ये गेहु ये ग्रहन करने योग्य है इसको कहते ग्यान करना समझ में आता है तो यहाँ पर हमें वस्तू का ग्यान करना है किस रूप करना जैसी वस्तू है वैसी तो अभी शॉर्ट में मैं कहू कि वस्तू स्वाधीन है स्वतंत्र है एक वस्तू दुसरे वस्तू पर आधारित नहीं है लोक में कोई किसी पर आधारित होता भी नहीं है ये वस्तू स्वातंत्रे है और ऐसे वस्तू स्वातंत्रे का ग्यान वह सुखी कराने में कारणभूत है अब प्रशन ये है कि छे द्रव्य साथ तत्तो का ग्यान करना है अत्मा का ग्यान करना है माकसर सुनते है आत्मा को जानो तो सुख की प्राप्ति होगी तो आत्मा को कैसे जाने प्रशन सबसे पहले खड़ा होता है कैसे जाने किसको जाने ये बात तो हो गई कैसे जाने अब इसको थोड़ा विचार करना है वे कौन से साधन है जिससे जाना जा सकता है एक तो ये है मुझे माल लाना है माल सबसे बढ़िया कहा मिलता है कोई कहे ये सबसे बढ़िया माल तो दिल्ली में मिलेगा तो दुसरा प्रश्न होता है बोलो दिल्ली कैसे जाए साधन क्या है जिससे हम दिल्ली को निकले दिल्ली की प्राप्ति कैसे होगी यह प्रश्न है अथ आप कहा है बोल रहे हो मैं तो उसी को कह रहा हूँ कि कैसे जाए किसका अश्रे लेवे तो हमको दिल्ली की प्राप्ति होगी साधन पकड़ रहे आप सब विशे साधन यो दो बाते मैंने आपको कहे दी ठीक है जैसे भोज्य सामगरी थाली में परोसी गई है वह है विशे और साधन जिसके माद्यम से हमें खाना है वो है हमारी उंगलिया पकड़ रहे आप सब तो उंगलियों रुप साधन से विशे को गरहन किया ये साधन साधन पकड़ रहे आप सब लेकिन एक बात समझना साधन की उपादेता उतनी ही होती है कितनी और जैसे भोजन मू तक पहुंच गया तो उंगलिया खाने के आवशक्ता नहीं है उंगलिया मू में भी नहीं डालना ये तो बदनामी होगी तुमारे बस में तो बैटना दिल्ली जाने के लिए लेकिन बोलो दिल्ली में बस पहुंचते ही बस से तुरंत उतर जाना साधन का उतना ही प्रवेजन है कितना वो लक्स तक पहुंच आता है साधन सोयम कभी भी लक्स नहीं होता समझने का प्रयास करो हमें लेंटल पर चड़ कर कोई चीज उपलब्द करानी हो लेंटल है पाँच मिटर का स्टूल कितना मिटर का लेना चाहिए उस पर चड़ने के लिए पाँच मिटर का लेंगे कितने का लेंगे स्टूल छे का लेंगे पाँच का लेंगे दो या तीन का बोल रहा है अब आपने मान के चलो तीन फूट का स्टूल ले लिया तीन मीटर बोल रहा हूं कि मैं मीटर तो फिर तीन मीटर का ले लिया अब फूट में ले लो क्या दिक्कत है उसमें कहना इतना ही है यदि साथ फिट पर रखा है कोई वस्तू तो आपको तीन फिट कस्तू लेना पड़ेगा ताकि आपको उपर से सामगरे मिलेगी ध्यान रखना क्या कहने चातों में कोई बताएगा साधन लक्ष नहीं हुआ करता साधन आपको नजदी किस बनाएगा किस में आप में और लक्ष में इतना काम साधन करता है अभी मैं किसकी चर्चा कर रहा है कोई बताएगा वस्तू का हमको ग्यान करना है वस्तू का हमको ग्यान करना है प्रस्थन यह है उसका ग्यान कैसे होगा नौलेज इस पावरा इसा लोक में भी कहते है लेकिन वस्तू का ग्यान होगा कैसे नानम नरस सारो नर के लिए ग्यान ह इसलिए जी वो ग्यान को प्रगट करो लोग में भी कितनी ग्यान की महिमा है एजुकेशन में अधिकांच पैसा एजुकेशन में खर्च करता है अधिकांच और उसमें हिचकी चाता नहीं है पूरे अपने जीवन के अमुल्य 25% लाइफ एजुकेशन में लगाता है समय तो 25- 30% खर्चा करता है और जीवन में भी फिर सीखता ही रहता है ऐसा नहीं कि स्कूल खतम होगे कॉलेज खतम होगे तो पढ़ना बन किया ऐसा नहीं है डॉक्टर इंजिनियर वकील रोजना चार-चार गंटे पढ़ते रहते है जब तक उनको धंदा चलाना है आप समझ रहे है मेरी बात को एजुकेशन निरंतर ग्यान कर रहे है उसका ग्यान किये बेना उनका पेशक कैसे चलेगा हमको भी वस्तु का ग्यान करना है वस्तु मतलब यहापर क्या कहने चाहता हूं मैं आत्म वस्तु अभी थोड़े में को आत्म वस्तु को जानना है क्यों जानना है सुक का ग्यान होना चाहिए है, बात ये है, आत्मा का ग्यान कैसे होगा, परिशन ये है, कोई साधन क्या वैं सकता है, जो हमको आत्मा तक पहुंच जाarnaे, समझ रहे हैं आप सब, और आत्मा कोई मूरतिक वस्तूतों है नहीं, किसीने बता दुयat है और आत्मा की प्रापती हो कितने उपाय बता हैं, कितने सादन बता हैं, हम देखते हैं, दुसरे अध्धाय का आठो सुतर खोले हैं, पहला सुतर आप समझेंगे, उपयोगो लक्षनम, सबके पास सुतर हैं, पहला सुतर आचरों ने रखा है, कि आत्मा की प्राप्ति होगी वो कैसे होगी साधन क्या है लक्षन लक्षन को जानो तो लक्ष की प्राप्ति होती है कह रहे है और लक्षन क्या है उप्योग उप्योग क्या है मैं थोड़ा बताओ आपको जानने देखने वाली परियाई को उपयोग कहते है इससे आत्म का ग्यान हो जाता है जैसे खारापन से नमक का ग्यान होता है गर्मी से बोलिए उशनता से अगनी का ग्यान हो जाता है ठीक उसी प्रकार बोलो ग्यान से आत्मा का ग्यान हो जाता है ठीक है ग्यान डुपी लक्षन से अत्वा उप्योग का है कह रहा हूं मैं आभी क्योंकि ग्यान दो बार हो रहा है उप्योग से आत्मा का ग्यान हो जाता है उप्योग मतलब जानना जानना उसको उप्योग कहते है जो निरंतर जानन देखन पाए जा रहा है प्रत्यक समय में सास चल रहे ना उक्षिजन की हमारे नाक में उसी प्रकार प्रत्यक समय में जानना जानना चल रहा है आत्मा में सास ये जीवन है शरीर का उसी प्रकार जानना जानना ये सास है जीवन है आत्मा का उसके बिना कदापी आत्मा नहीं रह सकता तो लक्षन्ड से आत्मा पकड में आता है आचरनी ये उपाए एक बताया है आपने को परन्तू परन्तू कोई बताएगा परन्तू लक्षन्ड मातर को जानने से समस्याओं का हल नहीं हो सकता क्यों कि जानने देखने वाले तो सिद्ध भी है जानने देखने वाले तो हम भी है एक प्रशन खड़ा रहता है हम भगवान को क्यों पूज रहे हैं फिर वे भी जीव है मैं भी जीव है जब हम समान हैं तो हम क्यों पूजे कितने जनको बात पकड में आ रही है लक्षन ने तो जीव की पहचान कराई लेकिन आज जीव दुखी है वो क्यों दुखी है और उसके दुख का अब हो सकता है क्या हो सकता है तो कैसे सांसरी और मुक्ता इसे दो प्रकर के जीव हो सकते है क्या हो सकते हैं तो कैसे ये हमको लक्षन से पकड़ में नहीं आता ये हमको समझने के लिए कुछ और साधन के आवशकता पड़ेगी आप सब समझ रहे हैं मेरी बात को लक्षन अकेले के ग्यान से हमको ये ख्याल में आते हैं सिद्ध भी जीव हैं गदा भी जीव है जिसे और जानो चलो और कुछ साधन दे रहे हम आपको जिससे आप जीव को जानने का प्रयास करो तो देखिए अब अध्याय नमबर एक खोलिए तत्वार सुत्र का पहले अध्याय खोल लिए सबने पहले अध्याय में आप सुत्र देखेंगे पाच्वा नाम, स्थापना, दर्वे भाव, तस्तन्यास सहाब मिल रहा है अध्या आपको आचर देव ने कहा निक्षेप से उस्तु को जाने निक्षेप से कैसे जानना मैं आप भी बता रहो आपको निक्षेप से आईसे जानना नाम, स्थापना, दर्वे भाव, चार निक्षेप बताए जा रहे अब हमने पूजन के भी ये चार बेद देखे थे आपको याद आ रहा होगा नाम स्थापना दर्वेबाव जैसे हमें जीव को जानना है ठीके हमरे बगल में एक लड़का रहता है उसका नाम है जीव किसी का नाम रहता है जीव मैंने एक जन का नाम कहा तो थोड़े दिन पहले जीवराज याद आ रहा है आपको जीवराज नाम बताए था जीवराज भी नाम हो सकता है तो गरन्त में बार-बार कहा जा रहे जीवराज को जानो लेकिन कोई भरहम खड़ाना करे क्यों? किरे निक्षेप का पहले ग्यान दो इसको क्यों ग्यान देना निक्षेप का? क्योंकि जीवराज को जानो तो वो जानने लगए पोड़ोसी को कि इसको जानने से हमको सुक्षानती होगी किरे अरे बाबा वो तो नाम वाला जीवराज है इसको कहते हैं नाम निक्षेव नाम का जीव है वो चेतन को जानो तो चेतन मतलब कोई चेतनलाल नाम का पॉड़सी को नहीं जानना था सब पकड़ रहें मेरे बात को आच्छे से नाम निक्षेव का ग्यान होना चाहिए आपको कि ये तो नाम है महवीर को पूजना किसको पूजेंगे हम महवीर को अब महवीर अपना लड़का नगलारती महवीर तो उसको पूजना क्या उसको ग्यान करा वस्तु का ग्यान करने के लिए नाम निक्षफ होना चाहिए अरे नाम दिया है बस इसमें ऐसा कुछ भी गुण जाती नहीं है फिर स्थापना निक्षेप एक दिन टीचर बोर्ड पर पढ़ा रहे थे क्या पढ़ा रहे थे एक है जीव देखे ये जीव और देखे ये है शरीर जीव ने शरीर को अपना माना देखो जीव दुक्यों हो रहा है तो जीव को जानो क्या पढ़ा रहे हुए दुसरे दिन वो आया क्लास में और देखा बोर्ड पर कुछ ने था बहुत रोने लग गया बोला मैडम अभी कैसे जाने जीव तो मिट गया है जीव तो मिट गया है अब हमको जीव को जानना था जीव तो जानना था जानने के लिए उसको आचरीदेव ने निक्षेप बताए जीव को अरे भाईया वो तो स्थापना निक्षेप है स्थापना निक्षेप मिट्या तो बहुत बुरा होता है ना हमने देखा उस दिन नाटक में योगदम काला काला मोटा मोटा मित्यातो होता है अरे बेवकूफ वो तो एक्टिंग की थी मित्यातो की एक जन्ने स्थापना निक्षेप कहते हैं उसको स्थापना निक्षेप समझ में आता है राम कितने वर्ष पहले हो गए हज़र वर्ष अरे हमने तो कल देखा कल हुआ है या अरे वो तो नाटक हुआ नाटके सो नाटक जो टिकता नहीं सो नाटक तो वो स्थापना निक्षेप है भाई या तुम ध्यान से समझो हम आत्मा के कौन से आत्मा को जनना ना नाम निक्षेप वाले, ना स्थपन निक्षेप वाले, आगे बढ़ो लोक में कहते हैं, आचरे ने उपदेश देना चालो कि और कहा आत्माओं हे जीवों जीवों क्या बोल रहे हैं? हे जीवों तो इन शेरिड से युक्त को जीव कहा बोलिए इसको क्या कहेंगे ये द्रब निक्षेब आप सब समझ रहे मेरे बात को अच्छा ये जीव है ये जीव है ये जानता है ये जानता है अच्छा मैं खाता भी हूँ मैं जानता भी हूँ मैं खाता भी हूँ मैं जानता भी हूँ दरबिनिक्षेब, वो दोनों को एक ही मान रहा है, वो दो मानी ने रहा है, कितने जन बात को पकड़ रहा है, तो उसको बताए, नहीं नहीं, आगे चलो, इस शरीर में भी, यह शरीर तो एक सैयोग मातर है, उसके अंदर मूल एक चैतन्य धातु छिपी है, वो चैतन्य जिसमें जानना देखना पाए जाए, और शरीर में नहीं पाए जाए, वो है आत्मा, वो है भाव निक्षेब वाली आत्मा, उसको जानना है, आप सब समझ रहे मेरी बात को, कहा तो कहा है हम, क्या मानता तो पहले मैं खाता भी हूँ, मैं जानता भी हूँ, उसको बोला दे गुण है और अमुर्तिक गुण अमुर्तिक द्रव्य का होता है और अमुर्तिक द्रव्य के सभी गुण अमुर्तिक होते है और खाना पोद्गलिक क्रिया है वो पोद्गलिक वस्तु के माद्यम से संभव है खाता पीता शरीर है चेतन आत्मा खाता नहीं है वो जो नहीं मु भावनिक्षेप भावनिक्षेप में क्या जो चेतन अंदर में वस्तु है अमुर्तिक दिखाई नहीं देती देखो तुमने ध्यान दिया होगा डॉक्टर तुरंत हाथ पकड़ कर नबस पकड़ कर कहता है किसके बारे में बोल रहे है वो नहीं है मतलब कोई यहा पर था और आज वो घर खाली करके चला गया है वो घर वाला अलग है ये घर अलग है किराईदार ने ये घर चोड़ कर नाए घर पकड़ लिया है उपचार से उसका ये घर के साथ अभیद करके उसको नाम बोला जाता जैसे मैंने कहा ये कौन है ये सुरियांच है लेकिन ये पूरा सुरियांच नहीं है उपचार का कतन सुरियांच का स्वेटर हटाओ तो भी सुरियांच पूरा है की नहीं है लेकिन सुरियांच के स्वेटर को मिला कर भी क्या का ये सुरियांच है ठीक उसी प्रकर सिध्धान् लेकिन शेरी को हटो तो भी जीव है कि नहीं है अरे वही जीव है है भाव निक्षेप समझ में आता है आपको प्रॉपर एप्रोच से लिखना एक-एक चीज मुक्ति बेटा आप अच्छे से नोट कर रहे हैं सब बाते एक-एक ये क्या प्रकरन चल रहा है मुझे बताना थो इसलिए उठाया वस्तु का ग्यान होना ज़रूरी तो ग्यान कैसे होगा तो लक्षन के माधिम से कराया लक्षन में थोड़ी बादा आ रहे है ये क्या बादा आ रहे लक्षन में उफ्योक तो भौट जीवों में पाय जाता है तो भिन्नता क्यों? बिन्नता क्यों और पिर जीव मतलब कौन सा जीव लेना निक्षेप चाहिए न क्योंकि वोर्ड पर बना जीव उसको उप्योग लक्षन थोड़ी है निक्षेप का भी ज्यान करा है बेटा पकड में आ रहा है भाव निक्षेप को हमने जाना अब सब समझ रहे मेरी बात को अब भाव निक्षेप को जाना तो काम अपना हो गया ये जीव है मूल में और इसका लक्षन है जानना देखना कितने जन्ने बात को पकड़ा मौक्षमार के प्रकाशक कोई उठाएंगे मुक्षमार के प्रकाशक उठाएंगे 322 पेज खोलेंगे 322 पेज पर आप आईए बेनने आपो हाँ 322 पेज पर आप सबाईए आपको थोड़ी जानकरी देना चाहता हूँ ज़्यादा कुछ नहीं है देखे मित्याद रिष्टी के जो तत्तोश अद्दन कहा है एह यहाँ पर दोना एक इस तरफ नहीं है 322 पेज मित्याद रिष्टी के जो तत्तोश अद्दन कहा है वो नाम निक्षेप से कहा है मैं तो निक्षेप आपको बता रहा हूँ जिसमें तत्व शद्दन को गुंड नहीं और वियावर में जिसका नाम तत्व शद्दन कहा जाए वो मित्य दृष्टी को होता अथवा आगम दर्वे निक्षेप से कहा है तत्व शद्दन के प्रतिपादक शास्त्रों का अभ्यास करता है उनका सुरुप निष्चे करने में उप्योग नहीं लगाता अईसा जाना तत्व शद्दन कहा तो भाव निक्षेप से कहा है भाव निक्षेप समझ में आता है आपको मैंने यह क्या पढ़के यह क्या दिखा है आपको कोई बताएगा मुझे तो और दुसरा प्रक्रिनिक पढ़ना था काईदे से क्यों नहीं मिल रहा है वो कोई बताएगा मुझे क्या बताना इसमें से वो तत्वार शद्दन करना ये मान कर वो तत्वूं के नाम रट ले इसने तो आचारे देट टोडर मल जी कह रहे है वो तो नाम रिक्षेप हो गया पिर जो बहुत गरंद का पाठी है तत्वार शद्दन संबंदी उसको द्रव्य निक्षेप कहा लेकिन उससे भी काम नहीं होगा सम्यक्तों का सच्चा लक्षन तत्वार शद्दन है वो भाव निक्षेप वाला चाहिए उसमें भाव चाहिए हो पकड़े तो निक्षेप का ग्यान होना जरूरी मैंने थोड़ा इसके लिए बताया ठीक है अब और आगे चोलो ठीक है अब जीव हमको मिल गया अब भाव निक्षेप वाला जीव समझना यह भी ख्याल में आया और बार-बार रोजाना बोलड पर पढ़ाएंगे उस थाप में निक्षेप वाला ही पढ़ाएंगे क्यूं क्यूंकि यह मूर्ती का आत्मा भाव निक्षेप वाला तो दिखता नहीं है तो चर्चक कैसे चलेगी नाटक में कैसे सच्चे जीव को खड़ा किया जाएगा आप सब समझ रहें ने मेरी बात को तो व्यावार के लिए यह सब कारेकारी है लेकिन मूल जीव को जानना जुरूरी है चेतन नाम क्यों रखना जुरूरी है क्योंकि जब जब भी चेतन नाम लोगे आपको अपना चेतन आत्मा याद आएगा यह सबी तीनो निक्षेप भाव निक्षेप के लिए ही है भगवान की प्रतिमा हम आत्मा को दिखाने के लिए यह भगवान के भी जो नाम रखे जाते है सुयम को भगवान देखने के लिए है आप पकड़े मेरी बात को प्रणाओ क्या ख्याल में आया अक्षत क्या कह आए मेरी आत्मा को कभी नाश नहीं होता मतला भव निक्षेप में बढ़ना है आपको चलना हो अगे अब भव निक्षेप वाले जीव में भी आए लक्षन भी पता है लेकिन आपती क्या है तकलिप क्या हो रही है सभी जी वे एक सरी कही होंगे हम जो दुखी है और कोई सुखी है यह ऐसा चेंज क्यों हो रहा है और हमारे दुख जाकर सुख भी हो सकता है कि नहीं यह जानना जरूरी है सब समझते हैं बात को किसी के हाथ में कच्छा केला मिला लगा वो फेक ने अरे मुझे तो खरब केला मिला उनको कितना अच्छा मीठा केला मिला ने ने फेको मत तुमे ग्यान नहीं है आप क्यों? ये पर्या या पिक्षा से न्यारा है लेकिन इसमें भी वही ताकत है जो उसके हाथ में फेको मत तुमारे कल काम आएगा आप समझते हैं यह पर्याद रिष्टी से अंतर उसको कैसे पकड में आता मातर लक्षन से तो पकड में नहीं आता लक्षन में इसमें तो वही है वही उसमें भी लक्षन पाया जा रहा तो विशेष ग्यान के लिए आचर देव ने सोचे इसको और कुछ साधन दिये जाए तो और एक सुत्र बता दिया प्रमान नेर अधिगमहा क्या सुत्र बताया यह पहले आद्दे का छटो सुत्र आप सब देखेंगे प्रमान नेर अधिगमहा प्रमान और नए से आत्मा को जानो और कुछ साधन है तो आचरों के लगए इसको और साधन बताए कुछ प्रमान नए में हमको विशेष चर्चा करनी है इसलिए अब मैं थोड़े यहाँ पर पॉस देता हूँ कितने जन बात को पकड़ रहे एक कितने जन को यह चर्चा रोचक लग रही है अच्छी लग रही सबको चर्चा कि बोरिंग लग रही है अच्छी लग रही है समझ में भी आ रहे हैं सबको आच्छे से बेरी नाइस अब देखिए प्रमान नहीं कि हम विशेश चर्चा भी थोड़ी देर में करनी है कल से करेंगे चाहो तो आच्छर्यों को लगा और कैसे समझा जा सकता है आत्मा तो देखिए सूतर आप देखिए पहले अद्दय का ही सात्वा सूतर देखिए निर्देश स्वामित्व सादना दिकरंस्तिति विदानता इससे भी जीव की पहचान हो सकती है सात्त्त्यों की पहचान इससे भी हो सकती है आठवय सुत्र और सुत्र देदो बोले सद्संक्चे ऐक्षेतर इस परशनिकाल अंतर बहल भाव अल्प भौत वाश्चप इससे भी जीव की पहचान होती है, साथ त 125 की पहचान होती है कुल कितने सुत्र हुए जीव की पहचान के लिए पाच लेकिन परन्त यह साथ और आठवा जो सुत्र है यह बहुत चर्चित नहीं है नए सुत्र है यह क्योंकि यह विस्तर शैली वालों के लिए है इसलिए इनकी चर्चाब हम नहीं करेंगे आप सब समझ रहें मेरी बात को अब हम प्रमान नहीं रादिगमा की चर्चा करते हैं निक्षेप की तो कर ली प्रमान नहीं में चर्चा करके फिर हम नहीं में बढ़ेंगे फिर अपना निश्चे व्यावर प्रकरन कल से चलेगा कितने जन्ने प्रकरन को पकड़ा मैं भूमी का मैने रखना चालू की है आपको लग रहा होगा इन इश्चे व्यावर तो कुछ ही नहीं बोल रहे है अरे तुरन थोड़ी ना बोला जाता ये भूमी का रख रहा हूं मैं प्रमान और नहीं से वस्तु को जानना अब देखे छटव सुत्र जो भी बंगाल से पदा रहे हो वे भाई कृपए खड़े रहे है बंगाल से कोन खड़ा आया है कृपए खड़े रहे आप खड़े रहे है खड़े रहे बस क्यों खड़ा किया इनको मू ठेड़ा तो नहीं किया इनोने लेकिन नीदा रहे है इनोने पूरा अंग ठेड़ा किया थे इनों ने अभी, आणे, आणे, आणा शरीर नहीं करना, बोच जन्द, आणा नहीं लिखते, आणा लिखते, आणा, चलो, ठीक है, अभी देखिये, यह सुतर देखो, पहले आद देखा चटम, प्रमान नेरा दिगम, इस शब्दक आर्थ में आपको बताओ आपको, सबको, इसे पहले और एक बात बताओ, यह जो निर्देश स्वामी तो साधना दिकरन लिखा है न, यह छे वस्तुए है, कितनी? इनको छे अनुयोग कहा, आचरों ने, अनुयोग मतलब जानने के साधन, और सत्संक्यक्षेत्रस परशन है न, यह बो आई, कितने हैं यह सब सत्संक्यक्षेत्रस परशन? आठ है, आठ, सत्संक्यक्षेत्रस परशन, काल, अंतर, भाव, अल्प बहुत्वश्च, अल्प बहुत्वश्च, ठीक है? अभी देखिए, यह आठ अनुयोग है, अनुयोग मतलब जानने के साधन, उपाए यह जानने के साधनी बताए है, पूरे आचरों ने अभी हमको किसकी चर्चा करनी है? प्रमाण नए रादिगमा है इसका शाब्दिकार्त यह है, मुक्ति बताओगी बेटा? प्रमाण और नए संधी विच्छत करो पहले प्रमाण नए है, अधिगम हाँ प्रमाण और नए से अधिगम होता है, अधिगम मतलब ग्यान होता है, जानकारी होती है तो यह जानने के साधनी इनकी चर्चा हम करेंगा अभी इस सूतर में प्रशन पहले लिखा है, प्रमाण शब्द बड़ा है, नए शब्द छोटा है इसमें गारव दोश आता है, द्वन्दो समास का ये नियम है कि पहले लगु अक्षरी शब्द आना चाहिए, फिर दिर्गा अक्षरी शब्द आना चाहिए सूतर होना चाहिए था नए प्रमाण एर अधिगम है आपने प्रमाण पहले क्यों लिखा? आचारे देव समादान कर रहे हैं, कहते हैं, हम जानते है कि छोटा अक्षर पहला चाहिए, फिर बड़ा चाहिए, सूतर का नियम है लेकिन और भी एक नियम है सूतर का कि यदि प्रमुकता हो किसी में, तो उसको पहले नमबर पर रखा जा सकता है किसने बात को पकड़ा, मेरी दोको मीटिंग में ऐसा होता है जब भी मीटिंग होती है, तो एक सर्कुलर बाटा जाता है उसमें कहा जाता है, आज हमको विद्वान बुलाने हैं, उस संबंदी चर्चा करनी है एक हमको दिपॉली संबंदी, पत्रिका संबंदी, कैसी पत्रिका बनी कि उस संबंदी चर्चा करनी है, दो और कुछ अच्छे बच्चे है गुरुकुल में अटवी में नए अच्छे बच्चों में कुछ बच्चा आये है उनको हम चाहते किसी रूप उनको इनाम देकर उनको सम्भानित करें तीन और अंती में एक बिंदू लिखा रहता है सर्कुलर में बोलो कोई ग्यान में है आपके हर सर्कुलर में ऐसा होता है आइन टाइम कोई नाय विशे आए तो उसकी भी हम चर्चा कर लेंगे पकड़ रहे हैं आप सब हर सर्कुलर में आपको ये एंड का पॉइंट मिलेगा ही मिलेगा ऐसे क्यों मिलेगा क्योंकि वहांपर यदि कोई है कि आपने तो कहा था तीनी बिंदू पर चर्चा कर नहीं चौतर बिंदू पर चर्चा कर रहा है अपने हैं Vाँ पहले क्यों नहीं बोला तो हेड है चेरमन वह अपने पास थोड़ से ओंथूरिटी रख लेता है कि मैंने यहाँ पर लिखा है, मैं इन टाइम कुछ भी चर्चक कर सकता हूँ, मैंने इतना क्यों कहा हुदा रहे हैं, कि हम एक नियम हमने हमारे लिए रिजरुड रखा है, कि प्रमुक्ता किसी में दिखे तो हम उसको पहले लेंगे, तो प्रमान यह पूज्य है, नई किया प पिक्षा, करेली वाले आगम की बात नहीं चल रही है, आगम आपिक्षा, फिर बाद में दो चार दिन में मैं आपको और बात बताओंगा, दो चार दिन में नहीं, आपको तो अभी जाते समय ही कभी बताओंगा तो बताओंगा, जब आठ ने पढ़ाने वाला हूँ तो त प्रमान ये पूज्य हैं क्यों अभी सब यहाँ पर देखेंगे द्यान दो अभी सब प्रमान मतलब क्या पहले में थोड़ा सामने परिभाशे बता दो आपको प्रमान समग्र वस्तु को जानने का साधन उसे प्रमान कहते हैं ठीक है समग्र वस्तु को जानने का साधन इसको सकल गराही भी बोलते हैं चलना है अभी आगे सकल गराही मतलब समग्र गरहन करता है प्रमान समग्र वस्तु को गरहन करता है नई क्या करता है उस वस्तु के किसी एक अंच को गरहन करने के ग्यान के साधन को यह सब ग्यान के ही सादन है नए कहते है इतना ख्याल में आया हो तो आप चर्चा पे लोट आईए चर्चा पे लोट आईए अभी यहाँ पर देखे आभी सब पहली बात तो मैं आपको बता दू कि प्रमाण समगर वस्तु का ग्यान करता है हमने कहा दो को पहले तो एक बात समझ लो सब प्रमाण का शाब्दिक अर्थ जानने का साधन प्रमाण मतलब जानने का साधन और जैन दर्शन में जानने का साधन वेरी नाइस सम्मे ज्यान को बताया गया है जैन एतरों में भी प्रमाण तो माने है प्रमान माने हैं सबने लेकिन वे प्रमान पदार्थ प्रकाश इंद्रियों को मानते हैं मैंने लिया था के प्रविशिका में प्रविशिका में लिया था मैंने इसको नहीं लिया था मैंने किसको मानते हैं वे क्या मैंने क्या बोला आप भी बोली है मैंने ये बोला प्रमान अन्यमती भी मानते है प्रमान मतलब जानने का सादन वे किस से ग्यान होता है मानते है इंद्रिय से इंद्रिय नहीं होगा कैसे ग्यान होगा पदर्थ नहीं होगा कैसे ग्यान होगा उजलन नहीं होगा कैसे ग्यान होगा आईसा भी लोग मानते है जैनियों ने ये बोला है कि पदार्त प्रकाश और इंद्रियों से ग्यान नहीं होता तो ग्यान जानने का साधन क्या है सम्मिक ग्यान से ही वस्तु का ग्यान होता है ऐसे क्यों बोलो कोई मुझे बताएगा सम्मेक ज्ञान से सम्मेक ज्ञान को प्रमान क्यों कहा जैनियोने बोलियो कोई मुझे आपसे कोई उत्तर चाहिए भी सम्मेक ज्ञान को क्यों प्रमान कहा जैनियोने क्योंकि देखिए ये मोक्षमार्ग का प्रकरन है काई का प्रकरन है किसने साप को साप बराबर जाना दो को इंद्रिय से हमने साप को जाना हो गए इंद्रिय प्रमान अचर देवी कहते हैं हमारा मोक्षमार्ग का प्रकरन है सम्मेक ज्यानी प्रमान है सम्यक ज्यान से कैसे वस्तु को जाना जा सकता है तो देखो कैसे जाने को वस्तु को इंद्रिये वाले ने क्या जाना सापको ओ, खतम कर देगा हमको यह समझ मैं रहे सम्यक ज्यान कैसे जानता है उसको क्या कहा मैंने अन्यमती कैसे जाने के सापको यह अनिष्ट है घातक है सम्य ज्ञान कैसे जानेगा उसी वस्तु को कैसे जान सकता है बताए मुझे कोई यह जीव है और शिरिर का सयोग है घातक कोई किसी को हता नहीं है हमारे जीव और हमारे शिरिर ऐसे यहाँ पर भी दो है और हमारे शिरिर का घात यदि होगा पहली बात तो यह है पाप कर्म के उदैसे होगा यह तो भहिरंग निमित्त है और दूसरी बात यह है वो भी शेरीर का विनाश की बात है आत्मा तो कभी भी मरती नहीं है अब पकड़ने का प्रैस करो थोड़ा मुझे क्या कहना है मुझे क्या कहना है कोई बताने का प्रैस करेगा कोई बताने का प्रैस करो मुझे two plus two is equal to four two plus two is equal to four यह अन्यमति भी कहे लेकिन वो प्रमाण ज्यान नहीं है और हमारा सम्मेक दृष्टी two plus two is equal to three भी कहे सम्मेक ज्यान है ऐसा कैसे क्या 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 बोला मैंने two plus two is equal to three बोले तब भी समय गयान कैसे देखो सुनो सुना अभी आईसा है कि ये दो लाख प्लस ये दो लाख ये छार लाख ओ हो ये मेरी पूंजी ये मेरे सुक का साधन ये चला गया तो मैं गया जान की बाजे लागा कर भी मुझे इसके रक्षा करना चाहिए ये टू प्लश टू इसकल डू पोर ऐसा ग्यान के साथ उसको ये ग्यान बराबर हो रहा है इस से मैं मेरे से ये मैंने कमाया अब मैं इसको भोगूंगा इसलिए उनके वो कहते तुम्हे जानना नहीं आता वस्तू को कि रहा हम जान रहे ना बराबर दो प्लश टू इसकल पोर ऐसा नहीं मोहो छूटना चाहिए ऐसा जानना चाहिए तुमको कोई शरब पिता है वो कहे ए कोई अब शरब की छोड़ दो थोड़ी देर के लिए कोई गाली दे रहाता है उसको कहा देखो तुमारे पिता जाय है पीछे देखो फिरह मुझे जानता हूं मैं पिता जाय है यह यह क्या पिता जी खड़े दो भूट पर गाली ने रहे तो वो जानता है कि पिता जी को उसको सम्मेग जञान नहीं हुआ है गाली छुटनी चाहिए तो वो पिता जाने का सम्मेग जञान होए कितने जन्य बात को जाना अभी सम्मेग दृष्टि क्या करता है देखो two plus two is equal to wh paghuri बोलने में इससे लिपट रहे हैं लेकिन हम अंतरंग पुरशार्थ बढ़ाएं तो आज भी मुनिश्वर बिना इसके रहे पा रहे हैं कि ने रहे पा रहे हैं और पुरशार्थ बढ़ाएं भगवन बिना बोजन की रहते ही कि नहीं कौन कहता है बोजन जीवन है बिल्कुल जीवन नही जीव तो कभी मरता ही नहीं तो यह पैसे में असार दृष्टी इश्टकलपना नहीं है उसको इश्टकलपना नहीं है उसको समझ में आता है क्या कहा इश्टकलपना का अभाव हुआ साथ में अनिश्टकलपना का अभाव हुआ तो इसलिए उसको सम्मेग ज्यान उसके सम्मे दृष्टी कोई होता है मित्य दृष्टी को वस्तू का ग्यान नहीं हो सकता बोलो जिन्हों ने हमको जनम दिये उसको क्या कहते है उसको क्या कहते है मा कहते है अपको मा का ग्यान हो गया बोलिए मा का ग्यान हुआ प्रॉपर कब कहने में आएगा बताओ कोई दी बताए माँ का ग्यान प्रॉपर हुआ कब कहने में आएगा बोलिए ये माँ है ये ग्यान हुआ कब कहलागा ये तब कहलाएगा जब आप बराबर माँ की सेवा कर रहे है माँ की भक्ती कर रहे है बराबर समझ में आता है और मा जब तक हम हैं आपको कोई किष्ट नहीं होगा पूरा हम कर रहे हैं समझ में आता है नहीं आपने ज़ड़ों लगाओगे ज़ड़ों हम लगाएंगे हम होते विए आप कैसे काम करोगे अपने हमको इतना बड़ा किया दस बारा साल का पेट में रखकर इतना किया हम आपको पेट में तो नहीं रख सकते और ना आपने तो हाथ से खिलाए सब खिलाए आपको तो इतना नहीं हम तो इतना नहीं करना है हमको तो थोड़े बहुत एक काम है यह हम कर लेंगे तो मा का ग्यान हुआ मा को चाहे जो कुछ कहे लेकिन उसको मा का ग्यान हुआ और मित्याद रिष्टी जो मित्याद रिष्टी की बात नहीं है वैसे कोई मा की वह भी नहीं करे और पूज्य माताजी के नام पर मा के नام पर बैंग खोले मा के नام पर धरम शालाए खोले, आनाताश्रम खोले, सब खोले और मा की से आव़ा ना करे, उसको मा का ग्यान लाएं नहीं है, कितने जन बात को पकड रहे है, मैं इतना सारा क्यों कह रहा हूं मुझे आप से सुनने का भाव हो रहा है आप बता पाएंगे बता हो सम्य ग्यान ही प्रमाण है ऐसा बोलना चाहिए आपको आप उल्टे बोल गए प्रमाण सभी ने माना है जैन जैने तो रोने लेकिन वे प्रमाण जो इंद्रियों से दिखता उसी को प्रमाण मानते है पदार से ग्यान होता प्रकास से ग्यान होता और हम ये मानते है ग्यान तो अपनी योग गिता से होता है और हमने प्रमाण सम्य ग्यान को माना कि सम्य ग्यान ही वस्तु को जानता है बाके आखे वस्तु को नहीं जान सकती क्यों ये मोक्समार का प्रकरन है आईसा जानो जिससे रागद्विस नहीं होना चाहिए आपको जानने जानने में फरक है समझ में आता है ठीक है ये देखो कैसी चीज है हाँ देख लिए कुछ महिमाई नहीं आ रही उसको हाँ मुझे तो ये चाहिए बस उसने जानी वो उस तो आईसा जानो की महिमाई टेबल को जानो कैसे जानो ये पुद्गले परमानों कर ढेरे इसमें सुब गुम नहीं है आईसा जानना वो सम्मेग ज्यान है और ये जानने का ये सादन है प्रमान इसलिए हमारे जैनियों ने सम्मेग ज्यानम प्रमानम परिक्षमुक सुत्र में एक सुत्र लिख डाला सम्मेग ज्यानम प्रमानम समझ में आते है सब को बहु होगा मैं आगे बढ़ता हूग उसे मुझे एक चर्चा कर रहा था मैं सम्मेग अभी तो बीच में प्रमान की चर्चा कर दी मुझे क्या चर्चा करनी थी कोई बताएगा चर्चा क्या करनी थी मुझे किसकी चर्चा कर रहा था मैं ये कह रहा था प्रमान को पहले लिया गया है याद आता है आपको अब देखिए प्रमान को पहले लिया गया है और नहीं को बाद में ऐसे क्यों हुआ प्रमान समगर वस्तु को जानता है आपको मान लिजिए एक फ्लैट खरिदना है आप क्या करेंगे बोलो संदेश आप खड़े रहे आपको विद्वान के लिए कोई फ्लैट खरिदना है कि विद्वान कभी भी आते है दिल्ली में उस्मानपूर में उनको दिक्कत ना हो तो मैं फ्लैट खरिद के रखता हूँ कोई भी आए तो यही पर रहेंगे मैं उनकी सेवा करूँगा आप सबसे पहले क्या करेंगे? फ्लेट करीदेंगे, फिर क्या रहेगा पीछे? खरीदने के पहले, आप सबसे पहले क्या करेंगे मैं बता रहू Sharon? अब पहले building देखेंगे, अच्छा यह building है, और पूरा पष्टार आपने देख लिया, अच्छा यहाँ पर क्या है? ये बस्ती जेनियों की, ये भी आच्छा, first ये किया, आपने auto sports देख लिए, neighborhood देख लिए, next फिर आपने देखा, फ्लैट में बगल में फ्लैट किसका, अभी building के चर्चा थी, अभी नीचे किसका, उपर किसका, समझ में आए, बटो, फिर बाद में आप क्या करेंगे, कितने फ्लैट कितने भी एच के का है कितने स्क्वेर फिट का है और फिर अच्छा इतना बड़ा फ्लैट है अब एक काम करेंगे फिर ये फ्लैट का नक्षा फिर एक काम करेंगे हम हम देखो अब एक कमरा देखो उसकी खिड़की कैसी है उसका furniture कैसा है फिर एक-एक बात्र में जाओ बात्र में कैसी fitting है कैसा पानी आ रहा है क्या रहा है एक-एक चीज जाओ फिर चाओका ये चाओका ये कितनी steps हो गई कितनी steps हो गई steps में नहीं गिन रहे है steps में गिनो ये पहले अड़स-पोड़स देखा पूरा अड़स-पोड़स building फिर अड़स-पोड़स flat नीचे उपर फिर क्या देख रहे है पुरा view flat का मात्रा अपना flat फिर flat में भी अंदर कमरे कितने कितने भी अचके कितने square feet कहा पर बराबर east में सब ये चोका है उजला आएगा अच्छा अच्छा है पिर next fourth step पर क्या करेंगे चोके में गए कितना बड़ा चोका है अच्छा ये चोका है यहाँ पर ये platform है यहाँ पर पानी की वेवस्ता अच्छा ये है अब सब जगे एक एक जगे जगे जाएंगे वहाँ पर ये वेवस्ता देगे आप चोके में भी और अलमारी खोल के देखो कैसा है अलमारी अंदर रखने करने की क्या वेवस्ता है आप समझ रहे है और फिर आपने फिर अगेन ये सब देखने के बाद अगेन अपने उठाए वे नक्षा और फिर नक्षे पर विचार करने लग गए कितने जन्ने बात पर देहन दिया है हमने समग्र पहले फ्लैट देखा पहले तो फ्लैट का आजुबाजुबी देखा पहले समग्र फ्लैट देखा ये समग्र पहले देख लिया और फिर एक-एक अंश को हम देखने लग गए और अंश को देख देखकर फिर समगर की विशेश महिमा हमको आई कितने जनको ख्याल में आया प्रमान पुर्वक नए नए पुर्वक प्रमान प्रमान पुर्वक नए ऐसा चलता रहता निरंता पकड़ है आप सब, आपने देखा हो गर T.V पर cricket match दिखाते हैं, सबसे पहले क्या match चालो होने के पहले क्या दिखाते हैं? आपने कभी cricket match देखिये? देखे आपने, cricket जानते हैं गेम हेग, तो उसमें दिखाते हैं जैसे कोई one kedi stadeum है, nearu stadeum है, कोई भी moholly station है, स्टेडियम है तो कही का स्टेडियम है तो स्टेडियम को दिखाते समय वे पहले दिखाते हैं स्टेडियम के बार लेकिस फ्लोईं सब दिखाते हैं पूरा पिछ उपर से दिखा लिया उसमें एक साथ उस कैमेरा में हमको बाहर की नदिया दिख रही है शहर दिख रहा है बाहर का पैविलिन दिख रहा है पूरा पीछ दिख रहा है और पूरा जमीन सब दिख रही है पिर एक दम फोकस करके पिर एक दम फिर आईसा करने के बाद पिर एक फोकस स्टेडियम सुनो अभी तक यह है प्रमान समगर वस्तु का ग्यान फिर एक फोकस पब्लिक की तरफ पब्लिक ये बैटी है फिर एक फोकस फिर जमीन कैसी है कैमेरा आपने देखा है आज की जमीन ऐसा लगता है इस पर बॉलिंग अच्छा है बॉलिंग के लिए अच्छा है आपका क्या कहना है इसमें बॉल अच्छे से स्पीन हो सकती है पस इतना डर लग रहा है कि बॉलर ही स्पीन होकर गिरना जाए समझ जाते है कि स्पीन करते करते भी गिर जाते कोई-कोई इतना टेड़ा टेड़ा आने आना करते आना ही हो जाते हुए आना समझते हैं आना लोग आना कहते है आडा को और आभी छे जन्ने पेपर में लिख लिया आने भाव से आनी गती होती है चलो आप समझ देने मेरी बात को तो फिर एक एक को दिखाए जाएगा अभी देखिए ये नए हो गया नए सुनो और अब फिर फिर फोकस कर दिया पूरे ग्राउंड पर मेरा प्रशन है प्रमांड से नए दिखाए नए से फिर प्रमांड दिखाए वो पहला प्रमांड जो था और तिसरा प्रमांड इसमें कुछ फरक पड़ा की नहीं बूलिए फरक पड़ा की नहीं पढ़ा पहले जो ओपर से दिखाए था सामन्य वीव मिला लेकिन जो एक एक यूनिट दिखाया और उसके बाद फिर समगरवस्तो दिखाई उस समगरवस्तो की फिर महिम आई कितने जन्ने बात को पकड़ा very nice फिर समगरवस्तो दिखाने लग गये दूर से मातर क्रिकेट मैश दिखा रहे सामन्ने महिम आएगी रुकदम पास में दिखा है ये बेल्स बेल्स में लाउड स्पिकर है होते हैं लाउड स्पिकर जानते हैं बेल्स और इसकी किमत इतनी है उसका ऐसा है उसका ये है सब नजदिक से दिखा रहे है तो विशेश महिमा आने लगे ग्राउन की पताज ख्याल में आ रहा है आपको प्रमान मुखे इसलिए है पहले समगर वस्तु का ग्यान होता है समगर वस्तु का ग्यान होए बगैर बोलिए एक-एक अंच का ग्यान होगा कहा से यह बात दुसरी है एक-एक अंच के ग्यान होने से समगर वस्तु का विशेश ग्यान फिर से होगा विशेश ग्यान अपुरव अपुरव ग्यान ऐसा होता रहता है उसी को प्रमान कहते है यह परिक्षम का पहला सुत्र है परिक्षमुक सुत्र में फिर कभी पढ़ लेंगे मुक्ति आपको समझ में आ रहा है बेटा प्रमण और नहीं समझ में आता है सबको आच्छे से ऐसा भी होता है फिर एक साथ बॉलिंग और बैटिंग दिखा रहे है लेकिन कभी-कभी ऐसे भी करते हैं मात्र बॉलर को दिखाते हैं और बॉलर को दिखाए बॉल फे की फटापट बैट्समन को दिखाते हैं कभी बैट्समन कभी बॉलर कभी ऐसे दिखाते हैं और कभी एक साथ दिखाते हैं एक साथ दिखाना प्रमाण का काम और one by one दिखाने नए का काम नए दिखाने से और स्पष्टता होती है इसलिए नए को दिखाय जाता है ठीक है क्योंकि प्रमाण में उतनी स्पष्टता नहीं हो सकती एक एक आंच में स्पष्टता हो जाती है ठीक है एक गाड़ी परचेस करनी है अब पिर एक एक सीट देखो स्टेरिंग देखो एवरेज देखो अंच देख रहे प्रमाण नए अधिगमा प्रमाण और नए की परिभाष्टता सबको समझ में आ रही है वस्तू के अंच वस्तू और वस्तु का अंच इसलिए वस्तू को जानने का साधन और अंच को जानने का साधन सुनिए सुनिए अभी मुझे क्या कहना है वस्तू को जानने वाला प्रमाण वस्तू के अंच को जानने वाला नए तो क्या प्रमाण के अंच को नए बोला जा सकता है मेरा प्रश्ण है समझ में आता है समझ में आता है आपको क्या कहा हमें ने क्या नए को प्रमान का अंच बोला जा सकता है क्योंकि वस्तू के अंच को वो दिखाता है नए मुक्ती क्या बात सही है बिल्कुल सही है प्रमान की अंच को नए कहते है ठीक है लेकिन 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 इन सभी आंशों को मिलाओ तो प्रमन हो जाएगा क्या है लेकिन इन सब अंचों को सापेक्स रुप से मिलाए जाए निर्पेक्स रुप से नहीं कितने जन्ने बात को पकड़ा अभी अभी थोड़ा बता तो सापेक्स निर्पेक्स अभी पकड़ता हो अभी बताता हो आपको इसे प्रकरना भी चालू नहीं हुआ है देखिए हमने ये बॉलर दिखा रहे है बॉलर दिखाया ये तो बॉलर दिखाया तो हमरे ग्यान में इस तर बैट्समन खड़ा है इसको कहते है सापेक्ष बॉलर को दिखा रहे है मतलब अपेक्षा है और फिडन एक जन है बैट्समन अभी है कोरा बॉलरी बॉलर नहीं है यह हमारे ग्यान में है तो एक बार बॉलर दिखाए एक बार बैट्समन दिखाए तो किसी कोई ब्रहम हो सकता है अकला ही बॉल भेक रहा है और अकला ही बैटिंग कर रहा है एक दूसरों के सामने कोई आई नहीं रहे ऐसे लगता है कभी हमको ग्यान में है सामने एक जन खड़ा है इसको कहते है सापेक्स था अपेक्स लिये हुए है निर्पेक्स नहीं है क्या धगों के समू को कपड़ा बोला जा सकता है तो एक काम कर दो यह दिया ऐसा हो नई नई साब ताने और बाने के समू को कपड़ा कहा जा सकता है, ये ठीक है, ताने और बाने के समू को कपड़ा कहा जा सकता है, ताना बाना नहीं समझते, ताना मतलब आड़ा कपड़ा, और बाना मतलब खड़ा कपड़ा, ताना बाना, ठीक है, ताना मतलब खड़ा कपड़ा, खड़े और बाना मतलब आपने कभी वीविंग नहीं देखा वीविंग एंड लूम पर उसमें दागे कुछ आड़े होते हैं कुछ खड़े होते हैं देखाए तो उसको ताना और बाना ऐसे कहते है होरिजन्टल और वर्टिकल लॉंजिटूड और लाटिटूड ताना और बाना अब मेरा प्रशन है क्या ताना और बाना का समू कपड़ा है दागों का समू तो नहीं कह रहा है ताना और बाना का समू है तो फिर एक काम करो सब ताने ताने इसे रगदो और बाने बाने उस पर रगदो होग जाएगा कपड़ा नई उसका इंटरमेश इंटरमेश मतलब इंटरमेश मतलब वो परिटुक्लर परिटुक्लर उसका फॉर्मेट चाहिए परिटुक्लर मिंगलिंग मिंगलिंग समझते हो मेश होना चाहिए परिटुक्लर देन देट विल भी अचार बनाना है अचार अव्ला कैसे बनना अव्ला? अरे बहुत आच्छा है उस इसरल है अव्ले में क्या-क्या होता है हम पूछ रहें कित एक तेल होता है और वैसे सवरसुतों डालते हैं यह बगार में, दुईदल हो जाता है तो थीक है तुम तेल है, जीरा है, नमक है, बडिया है तो ठीक है, अब आवला ले लिया किसने उसमें तेल डाल दिया नमक डाल दिया, जीरा डाल दिया और चमच में और फिर खा रहे है चलेगा क्या का मख़ए और घुलना पड़ेगा ना उसको और पिर घुलने से ही का मख़एगा तेल यदि फ्राइंग कंडिशन आए तब डालनी है सामगरी समझ में आता है तो क्या आवला भी कच्चा खाएगा फिर उपर से नमक खाएगा फिर एक चमच नमक खाएगा फिर आधी कटोरी तेल भी पी लेगा तो क्या अचार का स्वाद लेगा क्या कि ब्रश्ट आचार का लेगा स्वाद समयज में आता है यापको है साचार खाएग अभी तुम्हें तेल पियाएग कभी पिर देखो वो बहल बनाते न लोग फिर थोड़ इसी से मुझमे डाल दो फिर थोड़ा सो ओ मुझमे डालते चलो सीधर डालते चलो, चलेगा कहा है, आरे वो particular mixture करो पहले वहाँ पर, समझ रहें, ने तो ऐसे तो पेट में तो सब भेली भेले दे, आरे भेली यहाँ पर, मैं इतना सार क्यों कह रहा हूँ कौन बताएगा, कौन बताएगा, बोलिए, ने शोकुर, प्रबाइगे, देखो मैं यह कह रहा हूँ, क्या नयों के समू को प्रमण कहा जा सकता है, तो मैंने कहा, सापेक्ष नयों के समू को प्रमण बोला जा सकता है, निर्पेक्ष नयों के समू को प्रमण नहीं बोला जा सकता, इसका हाथ तोड़ा, उसका पेर तोड़ा, उसका आख तोड़ी, उसका हो ग क्या है कि यूले लंगडों लंगडे खड़े होंगे यूड क्या है सब के सब हैंडिकप टहिए आप सब पकड़ है मेरी बात को परी बहुते अपने अईसे की लिया सपेक्ष नईों के समय को प्रहमान का क्या क्योंकि यह जो धर्म है वस्तू में आत्मा में आपी कहना हो तो ये धर्म सब सापेक्ष धर्म है धर्म कैसे है ये सापेक्ष धर्म मतलब एक को कहेंगे तो दुसरा गवन है धर्म लेकिन है तो इसलिए नई की एक परिभाशव होगी निर्पेक्षान आया मिथ्या वस्तूत अर्थकृत कल हम देखेंगे क्या निर्पेक्षा नया मित्या वस्तू त्यार्त करत और कल देखेंगे अ निराकरत प्रतिपक्षो नया अ निराकरत प्रतिपक्षो नया यह दोनों परिभाषा मैंने आप भी बताई इसका विशेश खुला सापन कल करेंगे आप सब समझ रहे हैं प्रमान और नए का थोड़ा सा हमको ग्यान करना है और फिर दो तिन दिन में हमको मूल प्रकरन अपना निश्चे व्यावार यथा वच्च चलेगा फिर खूब आठ नएयों के भेद मुझे बताने है वो खूब मैं आपको नएने उधरनों से इसको पुटप करने का प्रहास करूँगा ओम नमा